चलिए शुरुआत करते हैं एक वीकली सेशन के साथ, जहां पे ऑब्वियसली हम लोग बात करने वाले हैं, चर्चा करने वाले हैं स्विंग और बिग ब्रेकआउट स्टॉक्स की। किसके बारे में चर्चा करेंगे? बड़े ब्रेकआउट स्टॉक की। इसके पहले हमने जो पिछली बार मार्केट का एक ओवरव्यू लिया था उसको हम वापस से समझते हैं। Nifty का चार्ट देखेंगे हम लोग on a weekly time frame. मैंने आपको पिछले वीक भी कहा था कि जब आप swing trading, short term trading करते हो तो आपको ये जो छोटे पुल बैक आते हैं, इन पुल बैक से नहीं डरना है। एक और चीज मैंने आपसे क्या कही थी कि मार्केट के अंदर जब जब ऑल टाइम ब्रेकआउट आता है तब इंसान और रिटेल ट्रेडर क्या सोचता, क्या सोचता है कि यार मार्केट इतना ऊपर चला गया है और कितना ऊपर जाएगा। भाई साहब ऐसे नहीं होता है। जब हम मोमेंटम ट्रेडिंग की बात करते हैं तो हमारा फोकस तब रहता है जब मार्केट के अंदर एक ऑल टाइम हाई ब्रेकआउट रहता है, जब एक ऑल टाइम हाई 52 वीक हाई के स्ट्रक्चर के बाहर मार्केट ट्रेड करना शुरू करता है। तो अब जब हम वीकली टाइम फ्रेम में Nifty को देखते हैं तो Nifty बहुत ज्यादा you know बेहतरीन दिख रही है, सुंदर दिख रही है, and it is continuing its momentum without any stoppage. अगर आप देखोगे ब्रेकआउट से पहले इसने जो पुल बैक दिया वो दिया, उसके बाद आप देखिए कॉन्टिन्यूअस ग्रीन कैंडल आपको देखने को मिल रही है। डेली टाइम फ्रेम में ये स्ट्रक्चर और बहुत ज्यादा बेहतरीन है। ठीक है, जो भी स्टॉक्स मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा सारे के सारे स्टॉक्स मैं आपको TELEGRAM के ऊपर शेयर कर दूंगा। अगर आप देखोगे कितना बेहतरीन ब्रेकआउट हुआ है Nifty जो इस पर्टिकुलर रेंज में थी कितने दिनों के लिए, जरा कमेंट करके बताइए। 1 2 3 4 5 6 7 8 दिन की रेंज में थी। और इसके पहले मार्केट के अंदर रैली कैसी आई है? इस तरह की रैली आई है। इस रैली को आने में कितना दिन लगा और कितने पॉइंट्स की रैली है, सब छोड़ दो, कितने पॉइंट्स की रैली है? ऑलमोस्ट 600 पॉइंट्स की रैली है। अब मुझे एक बात बताइए, अगर मैं यहां से 3.10% की अगर रैली समझता हूं, कितनी? 3.10% की रैली, तो वो हो जाती है करीबन 600 पॉइंट। कितनी? 600 पॉइंट। कितनी? 600 पॉइंट, 600 पॉइंट्स। क्लियर है? अब आप सोचो अगर Nifty 600 पॉइंट जाएगी तो जो अंदर अंडरलाइंग स्टॉक है वो कितने जाएंगे? 10%, 15%, 20%, फर्क ही नहीं पड़ता है। अगर आप देखोगे, आप एक स्टॉक की चर्चा करते हैं पॉलीकैब, ये आज कहां पे ट्रेड कर रहा है? शायद आपकी स्क्रीन छोटी पड़ जाए, आप देखिए कहां पे ट्रेड कर रहा है। ठीक है, it's just going crazy without any stoppage. अगर आप देखोगे, मैं आपको दिखा देता हूं, have a look at this momentum. 2800 से ये 3800 पे ट्रेड कर रहा है। कैसा मोमेंटम है ये?
ऑलमोस्ट 40% रिटर्न्स। क्या 40% रिटर्न्स कम होते हैं? बहुत मजेदार रिटर्न्स है, आपको मेहनत कम करनी पड़ी, आप ये समझो। ये जो रिटर्न्स मिल रहे हैं इजीली आपको रिटर्न्स मिलते हैं passively without too much stress. You are entering on a weekend और at the month end depending on the time frame you are using. तो मैं आपको हमेशा कहूंगा आप ऑप्शंस ट्रेडिंग करो ना करो, पोजिशनल ट्रेडिंग जरूर करना चाहिए। एक बार सभी लोग डाल दीजिए चैट बॉक्स के ऊपर, पोजिशनल ट्रेडिंग इज किंग। कौन है किंग स्टॉक मार्केट का? Not options trading. कौन है किंग? पोजिशनल ट्रेडिंग। एक बार सभी लोग चैट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में डालेंगे पोजिशनल ट्रेडिंग, ताकि अब हम हर वीक, हर फ्राइडे या सैटरडे को पोजिशनल के ऊपर एक वीडियो जरूर लाएंगे, एक वीडियो तो जरूर आएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे। पहले ना हम लोग एक बेसिक Nifty 50 का मैं आपको स्ट्रक्चर बता देता हूं, ठीक है, कि हमारा जो एनालिसिस है वो किसके ऊपर डिपेंडेंट है। ये जो रैली आई है, ये रैली के बाद जो कंसोलिडेशन आया है, हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट अभी यहां से और 600 पॉइंट ऊपर जाएगा। 600 पॉइंट मतलब कितना, कितना? अब मार्केट हम देख रहे हैं समवेयर नियर 20,000, समवेयर नियर 20,000 तक हमें मार्केट जाते हुए मिलेगा। क्लियर है? चलिए अब हम स्टॉक्स की चर्चा करते हैं, एक एक करके सारे स्टॉक्स को यू नो हम घोट के पी लेंगे। कैसे पिएंगे? घोट के पिएंगे, ठीक है ना। अशोक लेलैंड, इस स्टॉक को हम देखेंगे on a weekly time frame. अब आप मुझे बताइए, एक तो ये स्टॉक दे रहा है all time high breakout, what a beautiful structure it is forming. All time high breakout दिख रहा है आपको, एक बेहतरीन ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट हुआ है। एंड ब्रेकआउट से पहले ये जो कंसोलिडेशन है ना, ये मुझे बहुत पसंद है। तो इसका मतलब ये हो गया कि आपको इस स्टॉक के अंदर एक छोटा एसएल मिल चुका है, ठीक है, एक बेहतरीन एंट्री मिल चुकी है एंड बड़े rewards. All time high breakout with the pull back. Nifty का चार्ट देख लो, Nifty में जो ब्रेकआउट हुआ था उस ब्रेकआउट से पहले ऐसा ही कुछ मोमेंटम मार्केट के अंदर आया था। और ये जो चार्ट है, ठीक है ना, ये आपको मिल जाएगा TELEGRAM चैनल पे, जिसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं TELEGRAM चैनल के ऊपर। बढ़िया ब्रेकआउट है, इस ब्रेकआउट के ऊपर हम फोकस्ड रहेंगे। अशोक लेलैंड, ओके, क्लियर है। कौन से टाइम फ्रेम के ऊपर है? वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर। एक बार इसको आप मंथली टाइम फ्रेम में देख लो, मन को शांति मिल जाएगी। और मैं आपको क्या कह रहा हूं, इस बार अगर आपने इस ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट को कैच कर लिया Nifty के, तो your papa will be very proud of you. वो खुद बोलेंगे जा बेटा कर ले ट्रेडिंग तू, ठीक है। समझ में आ रहा है? तो इतना मजा आने वाला है, आप इस पर्टिकुलर इसको हम मिस नहीं करेंगे। AU small finance, again AU small finance को हम देखेंगे। अब just look at this breakout, isn't it beautiful?
Good rally, good consolidation and the breakout is on a monthly time frame. तो यहाँ पे अपनी एंट्री क्या बनेगी, बहुत सिंपल, इस पर्टिकुलर जोन के ऊपर छोटा सा SL below this red candle, और हम यहाँ पे बड़े मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एटलीस्ट, एटलीस्ट यहाँ से हमें 240 पॉइंट्स का मूव मिलेगा। कितना? 240 पॉइंट्स का मूव मिलेगा अशोक लेलैंड के अंदर। कौन सा पैटर्न बना है ये, विच पैटर्न इज, कौन सा पैटर्न है ये? अगर मैं यहाँ पे डाल दूं इनसाइड बार तो आपको लगता नहीं है आपकी इनसाइड बार भी बन चुकी है, ब्रेकआउट भी है, तो ये तो आपका फाइव स्टार टाइप सेटअप बन गया, फाइव स्टार सेटअप। ओके, बढ़िया सेटअप है एकदम, ठीक है। इनसाइड बार एंड क्या बोलते हैं इसको, पोल फ्लैग पैटर्न, इसको आप जो बोलो, ठीक है ना। पैटर्न्स के अंदर मेरी थोड़ी अंडरस्टैंडिंग कम है। अब मैं आपको एक बेहतरीन इजी टेक्निक बताऊं स्विंग ट्रेडिंग, पोजिशनल ट्रेडिंग की। एक बार जरूर इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अभी जो मैं आपको चार्ट दिखाने वाला हूं ना, उससे आपका दिमाग खुलने वाला है। आप बोलोगे इतनी सिंपल हो सकती है ट्रेडिंग, इतनी सिंपल हो सकती है ट्रेडिंग। चलो जाते हैं आईसीआईसीआई बैंक के चार्ट को हम देखेंगे on a monthly time frame. मैं आपसे एक चीज पूछूंगा, ये स्टॉक आपको क्या कहानी बोल रहा है? ये स्टॉक आपको क्या कहानी बोल रहा है, कोई बता पाएगा? मैं आपको इसमें एक सिंपल चीज बताता हूं। मैं एक बार के लिए सारे इनसाइड बार इनसाइड बार सब कट कर देता हूं, सब कुछ कट कर देता हूं। आप देखो इस स्टॉक की एक खासियत है, मैं हमेशा कहता हूं जो Nifty 50 के स्टॉक्स होते हैं ना, Nifty 50 के स्टॉक्स, ये यूजुअली क्या कहा जाता है, ये स्टॉक्स होते हैं बढ़िया स्टॉक, ये इनके फंडामेंटल्स बढ़िया होते हैं, ज्यादा एनालिसिस करने की जरूरत नहीं है। अब इन स्टॉक्स के अंदर आप पता है क्या नोटिस करोगे, जब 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 मंथली टाइम फ्रेम पे एक रेड कैंडल बनती है और उस रेड कैंडल का ब्रेकआउट होता है तो मार्केट के अंदर एक अच्छा मूव आता है। पर ये वाला तो ब्रेकआउट बहुत बढ़िया है, क्यों? ऑल टाइम हाई है, ऑल टाइम हाई के यहाँ पे एक रेड कैंडल बना, दो रेड कैंडल बना और मंथली टाइम फ्रेम वाला जो कैंडल है ये इस पर्टिकुलर कैंडल के ऊपर अब क्लोज देने वाला है। इसका मतलब यहाँ पे एक अच्छा अपसाइड मोमेंटम आ सकता है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, आप देख लीजिए, ये एक रेड कैंडल थी, मैं बोल रहा हूं इमीडिएट रेड कैंडल के बाद इमीडिएटली वो रेड कैंडल का हाई जाना चाहिए। जैसे कि देखो यहाँ पे गया, कैसा मोमेंटम आया ऑन द अपसाइड, बढ़िया आया कि नहीं आया, बढ़िया आया कि नहीं आया।
मजा आया। चलो एक और बताता हूं, यहां पे आप देखो इस रेड कैंडल का हाई गया, इमीडिएट कैंडल जो रेड कैंडल है उसके बाद इमीडिएटली उसका हाई निकलना चाहिए। हाई गया, कैसा मोमेंटम आया, बहुत जबरदस्त। ये देखो रेड कैंडल, इसका हाई गया, कैसा मोमेंटम आया, जबरदस्त। इस पर्टिकुलर रेड कैंडल का हाई गया, कैसा मोमेंटम आया, जबरदस्त। थोड़ा और पीछे चले जाते हैं, इमीडिएट नेक्स्ट कैंडल इटसेल्फ उसका जो हाई है उसको तोड़ना चाहिए। हाई गया, कैसा मोमेंटम आया, जबरदस्त। इसके बाद आप देखिए ये रही रेड कैंडल, इसका हाई निकला, उसके बाद आप देखिए कैसा मोमेंटम आया है। कितने एग्जाम्पल बताऊं, यहाँ पे देखो छोटी रेड कैंडल है, एकदम प्यारी छोटी, इसका इमीडिएटली जो रेड कैंडल का हाई गया, कैसा मोमेंटम आया, बढ़िया मोमेंटम आया। सेम केस यहाँ पे देखो, वापस रेड कैंडल, इमीडिएटली जो कैंडल, अगर उस रेड कैंडल का हाई निकलता है, look at the momentum on the upside. यहाँ पे एक देखिए, have a look at this example, have a look at this example, have a look at this example, ठीक है, ये एग्जाम्पल देख लो, ये एग्जाम्पल देख लो। बताओ कॉन्सेप्ट कैसा लगा, जरा कमेंट करके बताओ, चैट बॉक्स के ऊपर बताओ। यहां पे देख लीजिए कितने सारे एग्जाम्पल्स है, कितने सारे एग्जाम्पल्स है ऑन मंथली टाइम फ्रेम। समझ में आया कॉन्सेप्ट एवरीबडी? क्या कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है? ठीक है, चलिए मैं आपको और आगे लेके जाता हूं, चीजों को ध्यान से समझिए। तो हमारा यहाँ पे क्या है, सिंपल कॉन्सेप्ट है। ऑलरेडी अगर एंट्री बनानी हो तो बढ़िया मोमेंटम यहाँ पे मिल सकता है। इस रेड कैंडल के हाई के ऊपर एंट्री होगी, इस रेड इस रेड कैंडल के लो के नीचे एसएल। कितना सिंपल सिस्टम है ना, कोई ओवर एनालिसिस ना ज्यादा मगजमारी, सिंपल। ये यूजुअली कहाँ पे काम करता है? Nifty 50 के स्टॉक्स के अंदर, because it is assumed, it is assumed कि Nifty 50 के जो स्टॉक है वहां पे ऑलरेडी कोई इतना ज्यादा फाइनेंशियल मैनिपुलेशन नहीं होता है। समझ में आया? चलिए आगे बढ़ेंगे और स्टॉक्स की चर्चा करूंगा। एकदम सिंपल स्टॉक्स में आपको बताया है, कोई ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं किया। और ये आईसीआईसीआई बैंक क्या, आप एचडीएफसी बैंक पकड़ लो, उसका भी नेचर कहीं ना कहीं यही होगा, उसका भी जो नेचर है कहीं ना कहीं यही होगा। तो अगर आप उसको 10 बार करोगे तो 7 बार काम करेगा, 10 बार करोगे 7 बार काम करेगा, बस उतना ही चाहिए आपको ट्रेडिंग में। आपको इतने बड़े बड़े मूव्स भी मिलेंगे, इतने बड़े बड़े मूव्स भी मिलेंगे, वो भी बिना ज्यादा सोचे। Look at how easily you can grab those returns. समझ में आ रहा है? चलिए अब एक और बेहतरीन ब्रेकआउट स्टॉक की बात करते हैं, नेशनल एल्यूमिनियम। ओके।
इसको मैं आपको दिखाऊंगा on a weekly time frame. Monthly में तो बढ़िया लग रहा है पर वीकली में और सुंदर लग रहा है, ठीक है। वीकली टाइम फ्रेम के अंदर इस पर्टिकुलर जोन का ब्रेकआउट हो चुका है, ठीक है, और ब्रेकआउट से पहले आपके पास एक बढ़िया पुल बैक भी है। तो हमारी यहाँ पे जो एंट्री बनेगी वो बहुत सिंपल है, इधर हम एंट्री बनाएंगे, जो नियरेस्ट स्विंग है वो हमारा एसएल बनेगा और यहाँ पे हम लोग ऑल टाइम हाई के टारगेट ले सकते हैं। कैसे टारगेट ले सकते हैं? ऑल टाइम हाई के टारगेट। और ये जो चार्ट है मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं on the Telegram channel. Copy कर लेता हूं आपको चार्ट का इमेज और मैं शेयर कर लेता हूं। चलिए और आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे लास्ट स्टॉक की, और स्टॉक का नाम है United Spirits. Again this is the only stock जहां पे मैं ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट की बात कर रहा हूं। मैं यूजुअली आपके साथ कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल रखता हूं, लेकिन एक एडवांस टॉपिक तो चलता ही है, ठीक है। थोड़ा पीछे जाएंगे, थोड़ा पीछे जाएंगे, ठीक है। इस स्टॉक के अंदर मैंने क्या देखा है कि ट्रेंड जो है वो बढ़िया काम करते हैं। अगर आप देखोगे यहाँ पे ये एक जोन था, ये जो ट्रेंड लाइन है ये एक बार टेस्ट हुआ, दो बार टेस्ट हुआ, तीन बार टेस्ट हुआ, इसका ब्रेकआउट हुआ, अच्छा मोमेंटम आया। सेम यहाँ पे अगर आप देखोगे सेम पैटर्न बन रहा है, ट्रेंड लाइन एक बार टेस्ट हुई, दो बार टेस्ट हुई, तीन बार टेस्ट हुई, ब्रेकआउट हुआ है, छोटा एसएल मिल रहा है और यहाँ पे एक बढ़िया ट्रेड आपको मिल सकता है यूनाइटेड स्पिरिट्स के अंदर। So the price is behaving, it's repeating itself, ये सबसे बढ़िया बात है, ठीक है ना। समझ में आया? सो आई होप कि ये सारा एनालिसिस आपको समझ में आ गया है एंड यू हैव अंडरस्टूड कि किस तरह हम लोग स्विंग ट्रेडिंग, पोजिशनल ट्रेडिंग, हम लोग स्टॉक स्टॉक सिलेक्ट करते हैं। सबसे पहले स्ट्रेंथ होनी चाहिए, ठीक है, स्ट्रेंथ होनी चाहिए, all time high breakouts, 52 week high breakouts, Nifty strong होनी चाहिए, इंडाइसिस स्ट्रांग होनी चाहिए, और यहाँ पे जो रिटर्न्स मिलते हैं वो बेहतरीन रिटर्न्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे केपिट टेक्नोलॉजीज को, one of the biggest stocks that we have captured in recent time, look at the rally. अगर आप रिसेंट रैली भी देखोगे, यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर स्टॉक का यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था, लुक एट दिस रैली, 755 से इसने लगा दिया है 1200 तक का high. This is the power, right? This is the power of you know these stocks which are specifically you know IT stocks के अंदर भी अगर आप देखोगे बहुत बेहतरीन मोमेंटम आया है। अगर आप Nifty आईटी के अंदर देखोगे तो Nifty आईटी का अभी भी जो पर्टिकुलर ब्रेकआउट है on a monthly time frame अगर आप देखोगे, uh, मैं आपको दिखा देता हूं पहले तो।
ठीक है, मंथली टाइम फ्रेम का जो ब्रेकआउट है वो अब सक्सेसफुल होते हुए दिख रहा है। ठीक है, तो मंथली टाइम फ्रेम का जो ब्रेकआउट है वो सक्सेसफुल होते हुए दिख रहा है। और मैंने आपके साथ एक स्टॉक शेयर किया था, स्टॉक का नाम था टेक महिंद्रा, और टेक महिंद्रा के अंदर ये मोमेंटम कंटिन्यू होते हुए आपको दिख रहा है। देखिए स्टॉक की चर्चा हमने यहाँ पे की थी इस पर्टिकुलर बुलिश पिन बार के ऊपर इस मंथ के बिगिनिंग में। ठीक है, ये स्टॉक का वीडियो आपको मिल जाएगा, आप देखो कैसा मोमेंटम आया है। अभी क्या चौदह दिन हुए, चौदह दिन के अंदर नौ परसेंट रिटर्न कम है क्या? नौ परसेंट रिटर्न कम है क्या? नहीं कम है, और ये तो और ऊपर जाएगा क्योंकि इतना बेहतरीन ब्रेकआउट है। मैंने इसके बारे में nifty आ, मतलब nifty आईटी और टेक महिंद्रा के बारे में मैंने ऑलरेडी चर्चा भी कर ली थी। INSTAGRAM के ऊपर आपको मिल जाएगा इसका चार्ट, आपको मिल जाएगा you know हमारा जो grow with Kumar Instagram page है जहां पे हम स्टॉक्स की चर्चा करते हैं, आपको वहां पे भी ये मिल जाएगा। सो आई होप कि आपको ये सारे के सारे स्टॉक्स का एनालिसिस पसंद आया होगा। जब भी आप स्टॉक्स में ट्रेड कर रहे हो कृपया करके कैश में करें, ऑप्शंस के अंदर अभी ऐसी ट्रेड्स ना ले, उसमें risk involve is on the higher side. अगर आपको लगता है आपके पास आठ दस लाख का कैपिटल है तो ही आप ऑप्शंस के अंदर ट्रेड करें, राइट। आई होप आपको बहुत ज्यादा मजा आया होगा। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए and let us continue this particular series of weekly positional breakouts. अब आपके जो भी क्वेश्चंस है मैं एक बार ले लेता हूं ऑन द चैट बॉक्स. आपकी जो भी क्वेरीज है आप मुझे पूछ सकते हो पांच से सात मिनट के लिए।